नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का OnlyIAS के यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम कंटिन्यू करेंगे अपनी डिस्कशन को, जहां पर हम बात कर रहे थे उन महिलाओं की जिन्होंने भारत की आजादी में मुख्य भूमिका निभाई थी। अभी रिसेंटली मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने एक कॉमिक बुक रिलीज की है जहां पर इनके बारे में देश को बताया गया है। अब कहीं ना कहीं इनका ये योगदान आजादी के बाद भुला दिया गया था और उसको फिर से याद कराने के लिए ये कॉमिक बुक पब्लिश की गई है। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। दोस्तों, जैसे ही यूपीएससी प्रीलिम नजदीक आता है तो हमें एक डर सताने लगता है कि क्या हम टाइमली अपनी रिवीजन को कंप्लीट कर भी पाएंगे। अब इस चीज के लिए एक सोल्यूशन लेके आए हैं हम, जहां पर आप हमारे तेजस प्रोग्राम में लगभग 250 घंटे में अपने सिलेबस को रिवाइज कर सकते हैं, जहां पर ना केवल आप एनसीईआरटी के टॉपिक बल्कि स्टैटिक और करंट अफेयर के टॉपिक को भी याद कर पाएंगे। अब यहां पे हमारा करंट अफेयर में फोकस है लगभग 500 दिनों पे। अब यहां पे आप इन चीजों को तुरंत ही रिवाइज करना चाहते हैं तो इसके लिए रेगुलर टॉपिक बेस आपको टेस्ट मिलेंगे। उसके अलावा 15 फुल लेंथ टेस्ट मिलेंगे जिससे आप अपनी तैयारी का आंकलन कर सकते हैं। इसके अलावा आपको प्रीलिम्स के लिए स्टडी मटेरियल मिलेगा और एक डेडिकेटेड मेंटरशिप मिलेगी जो आपके आने वाले प्रीलिम्स में आपकी मदद करेगी। इसके अलावा प्रीलिम्स की आपकी स्ट्रेटेजी डेवलप करने में हम आपकी मदद करेंगे। साथ के साथ कोशिश ये करेंगे कि एलिमिनेशन टेक्निक में आपको माहिर बना सके। अब अगर आप ये प्रोग्राम ज्वाइन करते हैं तो यहाँ पे आपको सी सेट के लेक्चर फ्री मिलेंगे। अब इस कोर्स से रिलेटेड अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप लॉग इन कर सकते हैं video dot onlyias dot in पे जाके, या आप हमें मेल कर सकते हैं info at the rate only I S dot com पे। उसके अलावा आप हमें कॉल भी कर सकते हैं seven double zero seven nine three one nine one two पे। आइए अब शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। सबसे पहली पर्सनैलिटी है Shubhadra Kumari Chowhan. अब ये बहुत अच्छी हिंदी कवित्री थी जिन्होंने झांसी की रानी कविता लिखी है। अब आप सभी ने इस कविता के बारे में कभी ना कभी तो सुना ही होगा। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। अब जिन्होंने भी इस कविता के बारे में सुना है वो कमेंट बॉक्स में इसके बारे में बता सकते हैं। इसके अलावा यहां पे मैं आपको यह भी बता दूं कि इनका जन्म 16 अगस्त 1904 को इलाहाबाद में हुआ था, जहां पर इन्होंने अपनी स्टार्टिंग की स्कूलिंग इलाहाबाद से ही ली थी। अब जब ये उस समय इलाहाबाद में पढ़ती थी तो इनके साथ महादेवी वर्मा जी भी पढ़ा करती थी, जो हिंदी साहित्य में एक नामचीन हस्ती हैं। अब वैसे तो Shubhadra Kumari Chowhan जी का भी रुझान पढ़ाई की तरफ बहुत था, लेकिन इनकी बहुत छोटी उम्र में शादी हो जाती है, जिसकी वजह से इनकी पढ़ाई छूट जाती है। अब शादी के तुरंत बाद ये और इनके पति सेंट्रल प्रोविंस में चले जाते हैं, जहां पर ये दोनों ही 1921 के नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में पार्टिसिपेट करते हैं।
इसी दौरान इन्हें अरेस्ट कर लिया जाता है और ये नागपुर की पहली ऐसी महिला सत्याग्रही बन जाती हैं जिन्हें अरेस्ट किया गया था। इसके अलावा इनकी पुत्री सुधा ने एक किताब लिखी थी तेज से तेज, जहां पर इनके जीवन के बारे में बात की गई है। उसके अलावा प्रोफेसर आलोक राय ने इनके कार्य को इंग्लिश में ट्रांसलेट किया है। आजादी के बाद सुभद्रा कुमारी चौहान जी की एक सड़क दुर्घटना में मृत्यु हो जाती है और यही सब कुछ जानना जरूरी था आपका इनके बारे में। आइए अब बात करते हैं दुर्गावती देवी के बारे में। इनका जन्म 7 अक्टूबर 1907 को उत्तर प्रदेश में हुआ था। अब ये महज 11 साल की थी जब इनका विवाह हो जाता है भगवती चरण वोरा के साथ। अब ये जो भगवती चरण वोरा जी थे, ये दोस्त थे आपके भगत सिंह और सुखदेव के। तो इस वजह से दुर्गावती देवी जी का भी रुझान नौजवान भारत सभा और हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की तरफ रहता है। अब आप सभी को पता होगा कि जब साइमन कमीशन भारत आया था तो उसके विरोध में लाला लाजपत राय जी ने भी विरोध किया था। अब इस विरोध के दौरान लाठी चार्ज होता है और जिसमें लाला लाजपत राय जी की मृत्यु हो जाती है। अब इसका बदला लेने के लिए भगत सिंह और उनके दोस्तों ने जॉन सैंडर्स की हत्या कर दी। अब इसके बाद पुलिस इन्हें ढूंढ रही थी तो दुर्गावती देवी जी ने ही भगत सिंह और उनके साथियों को वहां से निकालने में मदद की, जहां पर भगत सिंह भेष बदलकर दुर्गावती देवी जी के साथ कोलकाता तक जाते हैं और वहां से दुर्गावती देवी जी वापस आ जाते हैं। इसके बाद भगत सिंह दिल्ली असेंबली में बम ब्लास्ट करते हैं और उसके बाद भगत सिंह पे जॉन सैंडर्स की हत्या का केस भी चलता है। उसके अलावा दुर्गा देवी जी ने कोशिश की थी लॉर्ड हेलने को मारने की, जो कि उस समय के पंजाब के गवर्नर हुआ करते थे और यह माना जाता है कि वो रेवोल्यूशनरीज के दुश्मन हुआ करते थे। जिसके बाद दुर्गावती देवी जी को अरेस्ट कर लिया जाता है और उन्हें 3 साल की सजा होती है। इसके बाद इन्होंने और इनके पति ने विमल प्रसाद जैन की मदद की, जिन्होंने एक बम फैक्ट्री लगाई थी दिल्ली में और इसका नाम रखा गया था हिमालयन टॉयलेट्स। आजादी के बाद भी काफी सालों तक ये आम नागरिक की तरह जीती रही गाजियाबाद शहर में और यहां पर भी ये लोगों की भलाई के काम करती रही। इनकी मृत्यु 15 अगस्त 1999 में हुई थी। तो यही कुछ जानने की जरूरत थी आपको दुर्गावती देवी के बारे में। आइए अब बात करते हैं सुचेता कृपलानी के बारे में। देखिए, अगर बात की जाए सुचेता कृपलानी की तो इनका जन्म हुआ था 25 जून 1908 को अंबाला शहर में। वैसे तो इनकी फैमिली बंगाली थी, बट इनके फादर मेडिकल ऑफिसर थे, जिसकी वजह से उनका समय समय पे तबादला होता रहता था और यही एक कारण था जिसकी वजह से ये भारत के बारे में छोटी उम्र से बहुत अच्छे से जानती थी। अब उसके अलावा इनकी देशभक्ति की भावना का श्रेय जाता है इनके फादर को, जिन्होंने छोटे उम्र से ही इनको और इनकी बहन को देशभक्ति के बारे में बताया था। उसके अलावा इनके फादर ने इन्हें वंदे मातरम गीत से अवगत कराया था। उसके अलावा जलियांवाला बाग हत्याकांड ने भी इनकी सोच पर एक गहरा असर किया था और इसके बारे में इन्होंने लिखा है अपनी किताब एन अनफिनिश्ड ऑटोबायोग्राफी। काफी यंग एज में इनकी बहन की मृत्यु हो जाती है।
जिसके कुछ समय बाद इनके पिताजी भी चल बसते हैं। अब इसके बाद परिवार की जिम्मेवारी आ जाती है सुचेता कृपलानी के ऊपर। उस समय इनके पास दो जगह से नौकरी के ऑफर थे, एक तो था लाहौर कॉलेज और दूसरा था बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी। अब लाहौर कॉलेज में इन्हें पैसे तो अच्छे मिल रहे थे, लेकिन इन्हें यह पता था कि बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में कहीं ना कहीं देशभक्ति की भावनाओं से वो जुड़ी रहेंगी। इस वजह से इन्होंने बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में काम करने के लिए हाँ भर दी। अब जब ये बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में पढ़ा रही थी तो उस समय इनकी मुलाकात होती है जेबी कृपलानी से, जो कि गांधी जी के बहुत क्लोज एसोसिएट थे। अब धीरे धीरे ये जब एक दूसरे को जानते हैं तो इनको लगता है कि इन दोनों की सोच और विचार एक दूसरे से मिलते हैं और इन्हें शादी कर लेनी चाहिए। जेबी कृपलानी जी की सिस्टर ने गांधी जी को एक लेटर लिखा और इसके बाद गांधी जी ने इन दोनों को बुलाकर ये कहा कि अगर जेबी कृपलानी जी शादी कर लेते हैं तो इसकी वजह से उनकी देश सेवा की भावना में कहीं ना कहीं कमी आ सकती है। तो इसके जवाब में सुचेता कृपलानी जी ने यह कहा था गांधी जी से कि आप ये क्यों सोचते हैं कि इनकी सेवा में कमी आएगी, आप ये सोचिए कि आपको एक की जगह दो लोग मिलेंगे देश सेवा के लिए। अब इसके बाद गांधी जी भी इस बात से आश्वस्त हो जाते हैं और इन दोनों का विवाह हो जाता है। अब विवाह के कुछ साल बाद ही ये बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से अपनी नौकरी को छोड़कर कांग्रेस को ज्वाइन कर लेती हैं। अब जैसा कि आप जानते हैं कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर स्टार्ट होता है तो उसके समय ही गांधी जी ने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट की थी। तो उस समय सुचेता कृपलानी ने फैजाबाद से सत्याग्रह स्टार्ट किया। इसके बाद इन्हें पुलिस पकड़ के ले जाती है और इन्हें एक साल की सजा हो जाती है। अब जब ये जेल से बाहर निकलती हैं तो उस समय क्विट इंडिया मूवमेंट का समय होता है 1942 का, और कहीं ना कहीं उस समय कांग्रेस के अंडरग्राउंड ऑफिस को रन करने में इन्होंने एक अहम भूमिका निभाई थी। जब उन्नीस सौ सैंतालीस में देश आजाद हुआ तो नेहरू जी की स्पीच से पहले इन्होंने वंदे मातरम, सारे जहां से अच्छा और जनमन गण गीत गाया था। इसके अलावा ये उत्तर प्रदेश की पहली वुमेन चीफ मिनिस्टर बनी थी। और साथ ही साथ यहाँ पे आपको ये भी याद रखना है कि इंडिया महिला कांग्रेस जो 1949 में बनी थी उसके फाउंडर थी ये। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में जो हमारा डेलीगेशन गया था उनके साथ भी थी ये। और 1961 में इंडियन डेलीगेशन जो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन में गया था उसकी भी ये मेंबर रही थी। तो इनके बारे में इतना ही कुछ जानना आपके लिए इंपॉर्टेंट था। आइए अब बात करते हैं अक्कम्मा चेरियन की। अब गांधी जी ने इन्हें नाम दिया था झांसी ऑफ त्रावणकोर। वैसे तो ये पेशे से एक टीचर थी, बट एक्चुअल में इनका ड्रीम जो था वो ये था कि देश को आजाद देखना है।
अब होता क्या है कि त्रावणकोर जो था एक प्रिंसली स्टेट था और उस समय वहां पर एक मूवमेंट चलती है जहां पर वो रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट की डिमांड करते हैं और उस समय रामकृष्ण पिल्लई द्वारा इन्हें लीडर घोषित कर दिया जाता है उस मास मूवमेंट का। अब जैसे ही पुलिस इनको रोकने के लिए लाठी चार्ज करने की बात करती है या गोली चलाने की बात करती है तो ये कहते हैं कि इस मास मूवमेंट की लीडर मैं हूं, पहले मुझे मारिए फिर इनको हाथ लगाने की जरूरत है आपको। तो इनके जज्बे को देखकर पुलिस वाले घबरा जाते हैं और वो कहीं ना कहीं वहां से भाग जाते हैं। अब बाद में इन्हें अरेस्ट कर लिया जाता है, जहां पर जेल में इनको तरह-तरह की यातनाएं दी जाती हैं त्रावणकोर के दीवान द्वारा। अब ये बात जब गांधी जी के कानों तक पहुंचती है तब गांधी जी इन्हें नाम देते हैं झांसी की रानी ऑफ त्रावणकोर। जब ये कुछ समय के बाद जेल से बाहर निकल के आती है ना, तो इसके बाद यहां पर शुरू होता है क्विट इंडिया मूवमेंट और कहीं ना कहीं इन्होंने इसके अंदर भी बढ़ चढ़कर पार्टिसिपेट किया था। आजादी के बाद 1947 में इन्होंने चुनाव लड़ा था जिसमें ये जीती थी, बट इन्हें बाद में ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं 1950 के आसपास कि अब वो बात नहीं रही, वो आइडियोलॉजी नहीं रही लोगों के अंदर और पार्टीज के अंदर, तो इस वजह से ये संन्यास ले लेती हैं पॉलिटिक्स से। इसके बाद एक बार फिर से 1967 में चुनाव लड़ती हैं, बट इस समय ये हार जाती हैं एक कम्युनिस्ट पार्टी के लीडर से। आइए अब बात करते हैं अरुणा आसिफ अली के बारे में। अगर बात की जाए अरुणा आसिफ अली की तो इनका जन्म 16 जुलाई 1909 को हुआ था। इनके फादर रेस्टोरेंट में काम करते थे, तो जिसकी वजह से जिसकी वजह से ये अक्सर अलग-अलग जगह पे ट्रेवल करते रहते थे। अब इनका पढ़ाई लिखाई में बहुत अच्छा रुझान था, तो ये आगे चलकर एक टीचर बनती हैं, जहां पर ये गोखले मेमोरियल स्कूल कोलकाता में पढ़ाती हैं। अब इसी दौरान 1928 के आसपास इनकी मुलाकात होती है आसिफ अली से, जो कि उस समय एक बैरिस्टर थे और साथ ही साथ मेंबर थे कांग्रेस पार्टी के। अब इन दोनों की भी सोच एक दूसरे से बहुत मिलती जुलती थी, तो इस वजह से इन दोनों ने आपस में शादी कर ली। अब धीरे धीरे इन दोनों का रुझान कांग्रेस पार्टी की तरफ बढ़ता है और गांधी जी की जो डांडी यात्रा थी उस समय आसिफ अली जी को गिरफ्तार किया जाता है और उस समय अरुणा जी भी कांग्रेस पार्टी को ज्वाइन करती हैं और वो एक स्पीच देती हैं जिसकी वजह से उन्हें अरेस्ट कर लिया जाता है। अब यहां पर इन्हें जज कहते हैं कि अगर आप ये कह देती हैं कि आप भविष्य में ऐसी गलती दोबारा नहीं करेंगी, एक गारंटी देते हैं हमें, तो हम आपको छोड़ देंगे। तो अरुणा जी ने यहां पर उस जज को यह कहा था कि मैं ऐसी कोई भी गारंटी देने को तैयार नहीं हूं। उसके अलावा जब इरविन गांधी पैक्ट हुआ था तब सबको आजाद कर दिया गया था, लेकिन उस समय अरुणा आसिफ अली को आजाद नहीं किया गया था। अब इसके बाद क्या होता है कि जैसे ही लोगों को पता लगता है कि अरुणा आसिफ अली जी को नहीं छोड़ा गया है तो बहुत से लोग इसके खिलाफ आवाज उठाते हैं, तो जिसके बाद इन्हें भी रिहा कर दिया जाता है। लेकिन 1932 में जैसे ही सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट चलती है तो एक बार फिर से इन्हें अरेस्ट कर लिया जाता है और इस बार इन्हें भेजा जाता है तिहाड़ जेल।
अब इसके बाद इनके जीवन में एक इंपॉर्टेंट घटना आती है 1942 में, जब शुरू होती है आपकी क्विट इंडिया मूवमेंट। उस समय सभी आपके मेजर पॉलिटिकल लीडर अरेस्ट कर लिए जाते हैं, तो इन्होंने स्ट्रगल को कंटिन्यू रखने के लिए अंडरग्राउंड रेडियो चलाया, पैम्फलेट बांटे, मैगजीन बांटे। हालांकि अरुणा आसिफ अली भारत के पार्टीशन के खिलाफ थी, लेकिन शायद नियति को कुछ और ही मंजूर था। आजादी के बाद इन्होंने एक वीकली जर्नल स्टार्ट किया जिसका नाम था वीकली, और एक न्यूज़पेपर स्टार्ट किया पेट्रियट। इसके अलावा 1997 में इन्हें भारत रत्न से नवाजा गया। तो यही सब कुछ जानना जरूरी था अरुणा आसिफ अली के बारे में आप सबको। दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतनी ही पर्सनालिटी के बारे में हम बात करने वाले थे। कल की वीडियो में हम बची हुई पर्सनालिटीज के बारे में जानेंगे और जानेंगे उनका क्या कंट्रीब्यूशन रहा भारत की आजादी में। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही, धन्यवाद।